दोस्तों, अगर आपको भी एक्ने हो गए, Dark spot हो गया, Hyperpigmentation की प्रॉब्लम है दोस्तों, तो आज की video आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही मैजिकल होम remedy जो आपकी स्किन में डार्क पैचेस हो गए, कलर डिस्कलरेशन हो गई, उसे वो रिड्यूस करेगी, साथ ही साथ आपके फेस को ग्लोइंग भी बनाएगी। दोस्तों चलिए दोस्तों, अब हम लोग देखते हैं कि हमें क्या करना है। नमस्कार और स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपने चैनल Natural Care पे। दोस्तों मेरा नाम है स्वीटी और मैं हमेशा बेहतरीन DIY remedy लेके आती हूँ आपके हेल्थ के लिए, आपकी स्किन के लिए और आपके हेयर के लिए। आशा करती हूँ दोस्तों कि मेरा परिवार स्वस्थ होगा, अच्छे से होगा और भी पॉजिटिव होगा। दोस्तों अगर आप भी मेरे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो ये बहुत ही सिंपल है। नीचे जो रेड रंग का बटन दिया उसे आप क्लिक कर दीजिए, साथ ही साथ सामने जो बेल आइकन दिया उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल remedy लेके आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरे परिवार के साथ जुड़ सके दोस्तों। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल remedy लेके आई हूँ जो आपके किचन के इंग्रेडिएंट्स से बनने वाली है और बहुत ही सिंपल है। अगर आपके फेस में डिस्कलरेशन हो गया है धूप की वजह से या फिर किसी भी चीज़ की वजह से आपके फेस में डिस्कलरेशन हो गया, Hyperpigmentation की आपके फेस में प्रॉब्लम है, तो दोस्तों आज की video आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। इस video को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा ताकि इसकी जो बेनिफिट है वो आपको अच्छी तरह से मिल सके। इस remedy को बनाने के लिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे सबसे पहले एक चम्मच बेसन का। बेसन के बारे में दोस्तों आप लोग सभी जानते हैं, बेसन हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। ये एक नेचुरल क्लींजर है, ये आपके स्किन के लेयर को अच्छी तरह से क्लीन करता है और साथ ही साथ अगर आपके फेस में ऑयल, डर्ट, पॉल्यूशन, गंदगी जमी हुई है तो उसे अच्छी तरह से डीप क्लींजिंग करता है दोस्तों। तो हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे एक चम्मच बेसन ले लेना है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे मेन इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे liquorice Powder. जी हाँ दोस्तों, liquorice Powder बहुत ही बेनिफिशियल होता है। यह एक तरह का प्लांट होता है, उसके जड़ों को सुखाकर पीस कर इसके पाउडर बनाया जाता है दोस्तों। यह हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है। इसके साथ दोस्तों यह हमारे हेयर के लिए, हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल होती है। अगर दोस्तों आप liquorice Powder की बेनिफिट्स के बारे में अगर आप पढ़ेंगे दोस्तों तो रियली आप बहुत ही अचंभित हो जाएंगे कि ये हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। liquorice Powder को दोस्तों मुलेठी का पाउडर भी कहते हैं और संस्कृत में दोस्तों इसे yastimadhu भी कहा जाता है। यष्टि यानी कि लकड़ी और मधु यानी कि मीठा। वह लकड़ी जो मीठा होता है उसे yastimadhu कहते हैं। दोस्तों अगर इसकी मिठास के बारे में बात करें तो ये जो लकड़ी होती है वो शुगर से 50% से भी ज़्यादा मीठा होता है दोस्तों। तो दोस्तों ये बहुत ही बेनिफिशियल होती है, इससे बहुत सारे औषधि बनाए जाते हैं। साथ ही साथ ये हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपके फेस में एक्ने है, पिंपल्स हो गए हैं या फिर पिंपल्स के दाग हो गए हैं, Dark spot हो गए दोस्तों, Hyperpigmentation की अगर आपको प्रॉब्लम है तो इस पाउडर को इस्तेमाल कीजिएगा तो आपके जो दाग पैचेस हो गए वो दूर होंगे, Dark spot आपका रिमूव होगा। साथ ही साथ दोस्तों ये पाउडर डायबिटीज़ वाले पेशेंट के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है।
लीवर वाले जो पेशेंट होते हैं उसके लिए भी बहुत ही अच्छा माना गया है। साथ ही साथ जिन्हें मेंस्ट्रुअल की प्रॉब्लम होती है, पेन होती है, उसके लिए भी ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है दोस्तों। इसके पाउडर को आप टी के रूप में भी कंज्यूम कर सकते हैं। ये हमारे स्टमक के अल्सर को ठीक करता है। साथ ही साथ अगर आपको कंजेशन की प्रॉब्लम है उसमें भी वो रिलीफ दिलाता है दोस्तों। तो ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। साथ ही साथ दोस्तों हमारे स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छा माना गया है। हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे एक चम्मच liquorice Powder ले लेना है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे चार से पाँच चम्मच रोज़ वाटर का। रोज़ वाटर दोस्तों हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। ये हमारे स्किन के पीएच बैलेंस को बनाए रखता है, साथ ही साथ हमारे स्किन को हाइड्रेट करता है। तो हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे तीन से चार चम्मच रोज़ वाटर का ले लेना है। उसके बाद हम लोग को इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेना है दोस्तों। तो आप देख रहे हैं दोस्तों ये पैक बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बतलाती हूँ हमें इसे अप्लाई कैसे करना है। हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। उसके बाद दोस्तों इसे आप अपने ऑल ओवर फेस पे और नेक पे इसे अप्लाई कर लीजिए और इसे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ दीजिए दोस्तों। तो यहाँ पे मैं इसे सूखने के लिए छोड़ दे रही हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ये पैक बिल्कुल सूख चुका है। अब हम लोग को क्या करना है, नॉर्मल पानी से इसे वॉश कर लेना है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे इसे मैंने वॉश कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आप अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाइएगा दोस्तों। तो दोस्तों अब मैं आपको बतलाती हूँ हमें इस पैक को कब कब इस्तेमाल करना है। अगर आपके फेस में बहुत ज़्यादा Hyperpigmentation है, बहुत ज़्यादा Dark spot है, आपके फेस बहुत ज़्यादा डिस्कलरेशन हो गई है दोस्तों, तो आपको क्या करना है, आपको कंटिन्यू एक वीक तक इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वीक क्या करना है, अल्टरनेटिव आपको इस पैक को इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, वीक में दो बार इस्तेमाल करना है। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपके जो pigmentation है, Dark spot है वो रिड्यूस हो गए हैं, तो आप इसे वीक में सिर्फ एक दिन इस्तेमाल कीजिए दोस्तों। आपको इसे कंटिन्यू इस्तेमाल नहीं करना। तो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे आपको पहले वीक में क्या करना है, आपको कंटिन्यू इस्तेमाल करना है। सेकेंड वीक में आपको इसे अल्टरनेटिव डेज पे इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपको वीक में सिर्फ दो दिन इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपको जब लगे कि आपके फेस में Hyperpigmentation है, Dark spot है, उस समय अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आपको इसे इस्तेमाल करना है दोस्तों। चलिए दोस्तों अब मैं आपको बतलाती हूँ इस remedy को कौन-कौन इस्तेमाल कर सकते हैं। इस remedy को दोस्तों बॉयज़ गर्ल्स इसे आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं, आंटी अंकल दादा दादी सभी को इसे आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपको लगता है कि आपके फेस में Hyperpigmentation है, Dark spot है, डिस्कलरेशन आपके फेस में हो गई है दोस्तों, तो आप इसे आराम से इस्तेमाल कीजिए। अगर दोस्तों आपको सनबर्न भी हो गया तो आप इसे आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खुद देखिएगा दोस्तों कि कुछ दिनों के इस्तेमाल करने के बाद आपकी जो डिस्कलरेशन हो गई, सनबर्न हो गए, वो आपके धीरे धीरे रिमूव हो जाएंगे दोस्तों। दोस्तों कोई भी नेचुरल पैक जो होते हैं वो चमत्कार नहीं होता है कि तुरंत आपने उसे लगाया और वो तुरंत ही काम कर गया। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है। पेशेंसली आपको जिस तरीके से बताया गया उस remedy को अगर आप फॉलो कीजिएगा तो रियली दोस्तों आपको बेनिफिट मिलेगा। तो आप इस remedy को इस्तेमाल कीजिए। क्या दोस्तों हम लोग इसे कंज्यूम कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर आपको शोर थ्रोट हो गया है, कफ की प्रॉब्लम है, कंजेशन की प्रॉब्लम है, मेंस्ट्रुअल पेन हो रहा है तो आप इसे आराम से टी के रूप में आराम से कंज्यूम कर सकते हैं, आपको कोई भी हार्म नहीं पहुंचेगा दोस्तों। तो ये हमारी स्किन के लिए तो बेनिफिशियल है ही, साथ ही साथ ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरी प्रस्तुति, मेरी video, मेरी remedy पसंद आएगी तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट मेरे चैनल Natural Care को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ नीचे जो बेल आइकन दी है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं कुछ भी हेल्पफुल remedy लेके आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तब तक के लिए दोस्तों अच्छे से रहिए, बी पॉजिटिव रहिए। मैं इसी तरह से हेल्पफुल remedy के साथ आपसे फिर मिलूंगी। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, लव यू, टेक केयर।